2024 जहां एक तरफ काफी नजदीक है, वहीं दूसरी ही तरफ 24 से पहले सियासी घमासान मचा हुआ है राजनीतिक दलों के बीच, क्योंकि मोदी सरकार इस वक्त तमाम विपक्षी दलों के निशाने पर है और मोदी सरकार को केंद्र से सत्ता से हटाने के लिए इस वक्त महागठबंधन जो किया गया है, जिसका नाम इंडिया रखा गया है। लेकिन इस महागठबंधन से साइडलाइन है पूरी तरीके से बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो मायावती, जो साफ कर चुकी हैं कि लोकसभा चुनाव हो चाहे जो विधानसभा चुनाव है, वह इन चुनाव में किसी भी दल के साथ जुड़ना नहीं चाहेंगी। लेकिन अब वह संकेत दे रही हैं गठबंधन करने को लेकर। ऐसे में यहां पर देखा गया है कि आजाद समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चंद्रशेखर आजाद बार-बार मायावती को लेकर अपनी बात रख रहे हैं। कहीं ना कहीं वह यही संकेत देना चाह रहे हैं कि BSP के साथ एएसपी का गठबंधन हो जाए। लेकिन अब मायावती ने यहां पर कुछ अहम फैसला ले लिया है। नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रही हैं NEXT9NEWS। दरअसल आपको बता दें कि अब मायावती चुनावी बिसात बिछाना शुरू कर चुकी हैं। राजस्थान, मध्य प्रदेश, तेलंगाना और छत्तीसगढ़, इन चारों ही राज्यों में साल के अंत में विधानसभा चुनाव होने जा रहे हैं। और इन विधानसभा चुनाव से पहले किस तरह से मायावती ने कुछ अहम रणनीतियां बनाई हैं, ये जानकारी हमने आपको बीती पिछली रिपोर्ट्स में दी ही है। क्योंकि मायावती यहां पर साफ कर चुकी हैं लोकसभा चुनाव में वह किसी भी दल से जुड़ना नहीं चाहेंगी, लेकिन क्षेत्रीय दलों से वह गठबंधन कर सकती हैं। लेकिन एक शर्त है कि उनका यहाँ पर ताल्लुक नहीं होना चाहिए, ना ही एनडीए से ना ही कांग्रेस खेमे से। ऐसे में देखा जाए चंद्रशेखर आजाद बार-बार मायावती को मां का दर्जा देते हुए नजर आ रहे हैं, उनसे आशीर्वाद मांगते हुए नजर आ रहे हैं और साफ तौर पर कह रहे हैं कि कोई ना कोई दिन तो ऐसा आएगा जब मायावती कहेंगी कि वह उनके बेटे हैं और वही पार्टी संभालेंगे। इसी बीच देखा जाए तो मायावती ने एएसपी के साथ गठबंधन को ना लेकर बल्कि अब AIMIM के साथ जुड़ने का फैसला कर लिया है। जी हाँ, आगामी लोकसभा चुनाव अब mayawati asaduddin owaisi के साथ मिलकर लड़ सकती हैं। अंदरूनी सूत्रों के मुताबिक अहम दावे किए जा रहे हैं कि इन लोकसभा चुनाव के लिए मायावती ने अभी तक पत्ते नहीं खोले हैं। asaduddin owaisi की पार्टी पहले पायदान पर खड़ी हुई नजर आ रही है, जबकि दूसरा प्लान उनका पूरी तरह से खुला है। विधानसभा चुनाव के परिणाम के बाद वह गठबंधन के पत्ते खोलेंगी, जिसमें सरकार को समर्थन देने की बात कही जा रही है। बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो मायावती ने किसी भी राजनीतिक दल से गठबंधन करने को लेकर इनकार किया था, लेकिन अब सियासी गलियारों में चर्चा हो रही है कि मायावती ने गठबंधन में जाकर चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया है, लेकिन उनका ये इनकार सिर्फ विधानसभा चुनाव तक के लिए है। सूत्रों के मुताबिक विधानसभा चुनाव जब समाप्त होंगे, मायावती अपने सियासी पत्ते एक बार फिर से खोलना शुरू कर देंगी। सियासी गलियारों में चर्चा है कि मायावती और asaduddin owaisi दोनों मिलकर लोकसभा चुनाव लड़ सकते हैं। हालांकि इस गठबंधन को लेकर बहुजन समाज पार्टी से जुड़े किसी भी नेता ने खुलकर बात नहीं कही है।
लेकिन ये बात जरूर है कि समाजवादी पार्टी के मुस्लिम वोट बैंक में बड़े स्तर पर सेंधमारी करके गठबंधन को मजबूत वह बना सकती हैं। सूत्रों के मुताबिक बसपा ओवैसी को चार से पांच सीटें देने को राजी हो सकती है और इसको लेकर पार्टी के भीतर कुछ अंदरूनी चर्चाएं भी हुई हैं। ऐसे में देखा जाए तो मुस्लिम बाहुल्य सीटों पर ओवैसी का बहुजन समाज पार्टी के माध्यम से मजबूत पैठ बन सकता है और मुस्लिमों के बिखरे हुए वोट पर कुछ हद तक यहां पर मजबूती भी जोड़ सकती है बहुजन समाज पार्टी। इस तरह से देखा जाए तो मायावती ने यहां पर ये अहम रणनीतियां बना ली हैं कि किस तरह से इन चुनाव में जीत हासिल की जाए। देखते हैं कि चंद्रशेखर आजाद इस प्लान को जानने के बाद अपने गठबंधन को समाजवादी पार्टी, रालोद और एएसपी को कैसे मजबूत बनाते हैं। इस खास रिपोर्ट में इतना ही। तब तक के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।